ओ मुहनमते नमा, नमस्कार मित्रों, मैया विरत्रवेदी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल लेटे मित्रों विशे स्रंखला के अंतरगत, आज कल हम धरती पर साच्छा तस्यू के समचमतकार यानी रुद्राच की बारे में चर्चा कर रहे हैं आज उसी स्रंखला के अंतरगत बात करते हैं अश्ट मुखी रुद्राच की, अश्ट मुखी रुद्राच अश्ट देवियों का प्रतिनिद है, तथा भगवान गरेश का रूप है, आठ मुखी रुद्राच ज्यान विद्या को प्रदान करने वाला होता है, इसे धारन करने से बेक्ते में इंद्रियों को नियंत्रित करने की सक्ति आ जाती है तथा भूत प्रेट जैसी बाधाओं का भय समाप्त होता है आश्ट मुखी को धारन करने से द्वैस इर्षया जैसे भाव दूर होते हैं मन में आस्था तथा सात्विक विचारों का प्रवाह होता है प्रवाद रोगों से मुक्त तथा मान सम्मान में ब्रद्ध करता है राव के बुरे प्रवाव को भी यह समाप्त करता है फेपरों की बीमारी पैर का दर्द चर्म रोग मोतिया बिंद तथा स्वांस रोग इसे धारन करने से नियंत्रण में रहते हैं नियंत्रित हो जाते ह इसके अलावा प्रोष्टेड और पित्तासई के रोगों में भी यह लाव करता है इसे ओम गड़े साय नमः और ओम हूम नमः या ओम नमः सिवाय जबते हुए धारन करना चाहिए अश्टमुखी रुद्राच भी बहुत सुंदर और प्रभावकारी रुद्राच है आप इसको धारन करके बहुत से लाव उठा सकते हैं कुछ इसके ऐसे चमतकरी गलाव हैं जो की दिखाई नहीं पड़ते हैं आज आपको धारन करने के बाद ही वो दिखाई पड़ेंगे जैसे मन में उत्साह का आना अश्टमुखिरूद्राच धारण करने के बाद अंदर से एक उज़्जा का प्रवाह आता है और मन उत्साह से भर जाता है तो मित्रों अश्टमुखिर उत्राच आप धारन कर सकते हैं और इसका लाब उठा सकते हैं आपको हमारे वीडियो कैसे लग रहे हैं, अगर अच्छे लग रहे हैं, तो कपया लाइक करिए, सेयर करिए, और सबस्क्राइब आशे करिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आखार, नमस्टाइब